सो now Brightcom group अब देखिए उन्नीस रुपए दस पैसे पर क्लोजिंग हुई है और लगातार ये स्टॉक जो है वो स्लिप होता जा रहा है। लगातार यहाँ पर जो है डाउन साइड हमें देखने को मिली है। हर रोज डेढ़ परसेंट के अराउंड जो है वो क्लोजिंग हो ही जाती है डाउन साइड में। तो ऐसा यहाँ पर क्या हो रहा है जरा यहाँ पर समझते हैं। इसके साथ साथ म्यूचुअल फंड का डेटा आ चुका है, अगर आपने नहीं देखा तो देख लीजिए। पॉजिटिव डेटा है, काफ़ी पॉजिटिव डेटा है यहाँ पर। यूटीआई ने यहाँ पर कई गुना शेयर्स बढ़ा दिए और बड़ा अजीब बात है, यहाँ पर अगर आप देखें दो करोड़ के अराउंड वॉल्यूम, वॉल्यूम ठीक ठाक है, बट यहाँ पर जो है अपने को डाउन साइड देखने को मिली है। क्या कोई न्यूज़ है? क्योंकि जैसा हमें पता है कल के दिन सेट से जो है नौ फरवरी का दिन है, तो कल देखते हैं क्या कुछ निकल कर आता है। पॉसिबल है यहाँ पर कुछ निकल कर आ जाए। अभी फिर भी यहाँ पर जो है ना एक जो डाउन साइड हमें देखने को मिली है वो थोड़ी सी थोड़ा सा ना कंफ्यूज कर रही है। मतलब कोई बहुत बड़ी डाउन साइड नहीं है, लेकिन हर रोज जो है वो डेली बेसिस पर डेढ़ परसेंट के अराउंड जो है वो क्लोजिंग हो ही जाती है निचले लेवल पर। तो या तो कोई खबर का इंतजार है, या तो यहाँ पर जो है टेक्निकल टेक्निकल व्यू यहाँ पर जो है बनता हुआ है। और इस हिसाब से अगर आप देखें तो कुछ यहाँ पर इस तरीके से रहना चाहिए, यहाँ से यहाँ पर जो है आपको सपोर्ट मिलना चाहिए, यानी कि अट्ठारह रुपये सत्तर पैसे, अट्ठारह रुपये साठ पैसे के अराउंड आपको सपोर्ट मिलना चाहिए, यानी कि वापस यहाँ पर जो है खरीदारी लौटती आना चाहिए, ये यहाँ पर होने चाहिए। और कहीं ना कहीं इस पैटर्न से अब निकलने का वक्त आ चुका है, ये भी है। कल नौ फरवरी है, कल अगर कुछ अच्छा खासा निकल के आया तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कल यहाँ पर ऐसा यहाँ पर लग रहा है कि मतलब न्यूज़ भी है, ठीक है ना, हम इम्पोर्टेंट जोन में भी हैं। इस जगह देखिए ये ब्रेक नहीं करना चाहिए, इसको तो हम ब्रेक मान ही नहीं सकते, मतलब ब्रेक कर जाए ये नहीं होना चाहिए स्टॉक के अंदर। ये अगर हो गया तो फिर तो काफ़ी दिक्कत भरी बात आ जाएगी। अदरवाइज नाइन्थ फरवरी है, कल अगर कुछ न्यूज़ अच्छी आ गई ना तो वो यहाँ पर रिएक्ट करेगी। अगर कुछ कदम जो है वो मैनेजमेंट के ऊपर स्ट्रिक्ट हुए तो तो और भी अच्छी बात है। हमें क्या प्रॉब्लम है, मैनेजमेंट को और थोड़ा सा यहाँ पर जो है ना तंग किया जाएगा कि भाई साहब जल्दी काम करो, क्या है क्या नहीं है। तो कुल मिलाकर कल जो भी न्यूज़ आएगी उसको सही से हमें देखना होगा, पॉजिटिव है नेगेटिव है क्या है, मैनेजमेंट के ऊपर प्रेशर बनाया जा रहा है, क्या यहाँ पर निकल कर आता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो अभी आपके सामने थोड़ा सा और म्यूचुअल फंड का डेटा अपडेट होता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पर निप्पॉन के बारे में हमने समझ ही लिया था। Motilal Oswal Nifty small cap 250 index fund ने भी यहाँ पर जो है 2.33% अपने शेयर्स बढ़ाए हैं, 2.33% अपने शेयर्स बढ़ाए हैं। और मोतीलाल का एक और फंड है, उन्होंने 0.51%। तो अभी तक का डेटा पॉजिटिव यहाँ पर जो है अपने को देखने को मिल रहा है। कल का यहाँ पर डे मेक और ब्रेक डे हो सकता है क्या? शायद स्टॉक उस पर रिएक्ट करता हुआ नजर आ रहा हो, तो यस यहाँ पर आपका मेक और ब्रेक डे हो सकता है। अब डे टाइम में पता नहीं न्यूज आएगी या नहीं आएगी, कल फ्राइडे भी है, सैटरडे संडे छुट्टी है, उसको हम कंक्लूड कर सकते हैं। अगर यहाँ पर जो है देर शाम यहाँ पर जो है न्यूज आती है इसके ऊपर, फिलहाल अगर आप देखें तो यहाँ पर आप ये बात समझ सकते हैं, एक सबसे डिसअपॉइंटमेंट बात है जो अब तक की सबसे छुपी हुई और डिसअपॉइंटमेंट बात है। इनका मैनेजमेंट जो है वो बाहर आकर कभी किसी से बात ही नहीं करता। सिर्फ और सिर्फ जो लोकल चैनल हैं उनके पास गए हैं, एक बार ईटी इकोनॉमिक टाइम्स के पास गए हैं, वो अपने को देखने को मिला था, या शायद सीएनबीसी पर गए थे, जो इंग्लिश चैनल्स हैं उन पर गए थे, ठीक है, उतना ही हमें देखने को मिला है। जो बड़ा कमांड करते हैं लाइक जी बिजनेस हुआ या सीएनबीसी आवाज़ हुआ, वहां तक ये अपने आप को लेकर नहीं आए। ये अपने आप में ही एक मतलब थोड़ी सी मायूसी वाली बात है। हालांकि यहाँ पर जो पुराने लोग जानते हैं इस बात को अच्छी तरीके से समझते हैं, बट फिर भी यहाँ पर जो है उनको या तो अपना लैंग्वेज में बात करना है और या फिर यहाँ पर जो है उनको इंग्लिश चैनल्स पर बात करना है, बट वो यहाँ तक नहीं आ पाते, जो कि एक बड़ा व्यूअरशिप रखता है। तो ये थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट करता है। बाकी कल यहाँ पर सेट क्या बोलेगा, आ, कल यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट का शायद मेरे ख्याल से था, डॉक्यूमेंट जमा करवाने का। कल अगर कुछ पॉजिटिव हुआ, वैसे कुछ पॉजिटिव ज़्यादा होगा तो नहीं, क्योंकि ये मामला यहाँ पर जो है सेट संभाल रहा है, जल्द से जल्द यहाँ पर जो है ख़त्म भी होगा। मैनेजमेंट तो आपका जो है खचाखच भर दिया है, अगर आप देखें सही तरीके से मैनेजमेंट तो भर दिया है एटलीस्ट, ये एक अच्छी बात है। मैनेजमेंट के लोग आ चुके हैं, सब कुछ सही तरीके से सही तरीके से करा जा रहा है। इनको यहाँ पर ना ब्राइटकॉम ग्रुप को अगर सही दिशा में ले आना है मैनेजमेंट को, तो ये एक लास्ट ऑप्शन है अपनी इमेज को सुधारने का। चैनल से बात करी जाए, टीवी पर आकर बात करी जाए, बताया जाए कि ब्राइटकॉम ग्रुप है क्या, हम क्या होल्ड करते हैं, ये सारी चीज़ें अगर डिस्कस करेंगे ना यहाँ पर आकर, कोई मजाक थोड़ी बना देगा इस चीज़ का कि आपने ये क्या कर दिया या क्या हो गया। ये तो बहुत सारे लोगों ने किया है पहले, नायका में हुआ था ये बोनस वोनस इशू हुआ था, तब हुआ था ये ड्रामा, तब यहाँ पर जो है अड़काई लगाई गई थी, तो वो सब तो होता रहता भाई साहब। ये तो कितने बार ईजी माई ट्रिप में भी शायद हुआ था इसको लेकर, लेकिन बात रखेंगे तो सबको पता चलेगा कि यस एक्चुअल में ये क्या है। तो वो यहाँ पर है। अब पिछली बार तो खिल्ली उड़ी गई थी, बट यहाँ पर देखते हैं। तो अभी ना सेट का कल यहाँ पर ध्यान रखिए। अब ये छोड़ दीजिए, ये प्राइसिंग ये डेली बेसिस पर ये छोड़ दीजिए, टाइम आ चुका है ये समझने का कि वो क्या बोल रहे हैं, अब ये टाइम आ चुका है। एंड लास्ट पूरा म्यूचुअल फंड का डेटा अभी अपडेट हुआ नहीं है, बट हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पर एंड लास्ट यहाँ पर आपका इंपॉर्टेंट लेवल टूट गया, उन्नीस रुपये बीस पैसे के नीचे क्लोजिंग हो गई, ठीक है, बड़े कोई बड़ी बात नहीं है, ये पाँच पैसे की ही है। अगर यहाँ पर होगा तो कल के दिन अच्छी खासी रिकवरी भी आ जाएगी। वैसे भी हम एक सपोर्ट जोन में जो कि हम डिस्कस कर रहे थे, उन्नीस रुपये बीस पैसे और उन्नीस रुपये साठ पैसे।
सपोर्ट जोन में ही है, हम लास्ट लेवल पर हैं, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। हमारे पास ट्रेंड लाइन है, हमारे पास सपोर्टिंग लेवल है, तो हम यहाँ पर संभल सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर ना वेट एंड वॉच करिएगा, न्यू बायर थोड़ा सा बच बचू के चलना है, अब थोड़ा सा आपको थोड़ा सा संभल कर चलना है, क्योंकि पुराने जो ओल्ड इन्वेस्टर्स हैं वो तो अपना देख ही रहे हैं, वो सब चीज़ें समझ चुके हैं। नए इन्वेस्टर जो मार्केट में आए हैं, ऐसा ना हो कि भैया आप यहाँ पर कुछ समझ नहीं पाए, अचानक से आप उन्नीस रुपये देखकर आप अपनी बेल्ट झोंक दें, तो ये सब नहीं चलेगा। यहाँ पर आपको बस कैलकुलेटेड रिस्क लेना है कि हाँ भैया मैं ले सकता हूँ हज़ार दो हज़ार शेयर में इतना अफोर्ड कर सकता हूँ, उतना ही आपको देखना है। पैसे का लालच रखकर ज़्यादा कुछ नहीं कर पाएंगे आप, ध्यान रखिए, ये मामला अलग है। बस यही है, इतना कह सकते हैं कि प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट तक ही सीमित है, इससे ज़्यादा फाइनेंशियल पर कोई यहाँ पर गाज नहीं गिरी है। तो जब तक फाइनेंशियल बचे हुए हैं तब तक ये स्टॉक सलामत है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी जो आपको देखने को मिल रहा है सिनेरियो, ये सब खत्म हो जाएगा, कोई बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट तक है, ये तो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव होगा। अगर जो शेयर्स अलॉट करे गए थे वो वापस यहाँ से हट जाएं, डेढ़ सौ करोड़ ही नंबर ऑफ शेयर्स रह जाएं, सिर्फ बोनस बोनस वाला, इससे बढ़िया तो और कोई बात ही नहीं होगी, ये तो बहुत ही अच्छी बात होगी। बाकी फाइनेंशियल पर अभी तक कोई बात आई नहीं है, तो बस इतना ही ध्यान रखना है। ये पेनल्टी लगकर इनका सब कुछ काम हो जाएगा। बाकी ये मैनेजमेंट तो मक्कार थे ही, उसकी सज़ा यहाँ पर जो है रिटेल इन्वेस्टर्स को मिली है, तो वो यहाँ पर है। दो साल बड़ा पैनिक में गुजार दिए, ये बहुत बड़ी बात है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा, मैटर आपको समझ में आ गया होगा, थोड़ा सा हिंट मिल गई होगी brightcom ग्रुप के अंदर क्या चल रहा है। अगर आप नए हैं, जानना चाहते हैं तो ये सब है। बाकी पुराने लोग जानते हैं उन्हें क्या करना है। आप क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में और अब देश में वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।